नमस्कार किसान भाईयों स्वागत है आपका चनल एगरी आकास पे किसान भाईयों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कदू में ज्यादा फल लाने के लिए हम कौन सी दवा डालें और वीडियो के आखिर में हम ये भी जानेंगे एक कुछ किसान भाईयों का कोशन होता है कि फल खराब हो जाते हैं जैसे आप इस्क्रीन पर देख रहे हैं कि फल खराब हो जाते हैं जो छोटा सा उसका फल बनना सुरू होता है तभी उससे फल मैक्की अटेक कर देती है यह क्यों होता है और कुछ-कुछ पौधो में फल बि चलिए शुरू करते हैं किसान भायों जब हमार जो कद्दू है उसमें फूल आने शुरू हो रहे हो तब हमें इसमें ऐसी कौन सी खाट डालने चाहिए किसान भायों जब हमार जो पौधा है फूल आने शुरू हो रहे होते हैं तो उस समय पौधे को विकास की काफी ज़रूत होती है किसान भाई होता क्या है कि जो लता वर्गी फसल होती है जैसे कद्दू है कद्दू वर्गी फसल है ये लता होती है इस लता को विकास करने के लिए बहुत सारी खात की जरुवत होती है इसमें तीन मुख चीज़ होती है पहली होती है नाइट्रोजन दूसरा होता है और तीसरा होता है Potassium, किसान भाई इन तीनों तत्तों की पूरती हमें करनी चाहिए, और कुछ किसान भाई गलती क्या करते हैं, कि क्योवल DAP डाल देते हैं, कुछ लोग हैं केवल UREA डाल देते हैं, तो अगर आप केवल DAP डालते हैं, तो आप क्योवल Phosphorus कमी पूरी करते है लेकिन आप Potassium नहीं डालते हैं, क्योंकि Potassium आप बुगाई के समय डालते हैं, फल आते समय नहीं डालते हैं, फल आते समय डालना बहुत ही ज़रूरी होता है, और किवल Potassium नहीं उसमें तीनों तत्तों बहुत ज़रूरी होते हैं, जो Nitrogen Phosphorus और Potassium, किसान भाई इन तीनों ख पूरस्तियों, तत्तों की पूर्ती के लिए, हम डालेंगे 10-26-26 एन पी के, 50 किलो एक एकड़ में, साथ में हम डालेंगे 10 किलो Magnesium Sulphid, किसान भाई इससे क्या होगा, कि जो आपके फूल है Magnesium Sulphid डालने से, जो आपके फूल हो काफी अच्छे से आएंगे, और जो हम खा अगातार भिकास कर रहा होगा, ग्रोस कर रहा होगा, तो फल अपने आप ही जादा आएंगे, किसान भाईों, अब हम बात करते हैं, दूसरी समस्य की, जो किसान भाई कहते हैं कि हमाई जो फल बन रहे हैं, वो खराब हो जा रहे है, किसान भाई जो फल बन रहा है आपका, खराब हो जा रहा है उसके लिए मुख्य रूप से जिम्मिदार होता है वो होता है फल मक्ही तो फल मक्ही का अगर आप नियंतरन करना चाहते हैं तो आपको नीचे डिस्क्रेप्शन में जाएए डिस्क्रेप्शन में आप जा करके प्ले लिस्ट पे क्लिक कीजिए वहां आ रहे हैं तो फूल जढ जाते है या फूल आता है फूल खराब हो जाता है ऐसा क्यों हम इस सवर्सन पर बात करते हैं किसान शे eerste क्ववायों होता क्या है? प्पूल जहर जा रहा है तो उसकी जो कमी है, उसमें बोरान और कैल्सियम दोनों की कमी होती है, अचासब।दध वापस से हमें तागत देना है और उसके वापस से फ्ल देना है। उसके लिए हमें क्या करना है। छीलिटिट कैल्सियम एक ग्राम, wizard, और Uma Tkin. इसको अखी एक ग्राम के लिएक तेना को आपको लेकर के वाइक लेकर आप यह लेंगे पाणी में स्यक्जजा कि gaming लेकर दख्याद गोर Y लेना है इसको आप मिला करके पूरे खेत में छिलकाव कर दीजिए जिसे जो आपकी फसल है और काफी अच्छे तरीके से ग्रोथ करेगी किसान भाईयों और उसके बार आप उसमें खर-पतवार नियंतरल करके चलें खर-पतवार नियंतरल बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि कीटों पतंगे होती हैं यहीं हमारी फसल को नुक्सान करती है आप नियंतरल करें और उस साथ ही खर-पतवार नियंतरल करके चलें और वापस से फसल को खड़ा होने में थोड़ा टाइम लेगा उसके लिए आपको उसमें 10-26-26 एंपी के 50 किलो और 10 किलो मैगनीसियम सल्फ कीजिए साथ ही चैनल पर पहली बार आएं तो सब्सक्राइब कीजिए अगर आप कद्दू फसल पर और जानगाई चाहते हैं तो आप नीचे डिस्क्रेप्शन और इंडि स्क्रीन पर अभी आपको लिंक मिल जाएगा आप वहां वजा करके पूरी प्लेलिफ्ट देख सकत हैं वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद